आज हम चिकन पहीता बनाएंगे जिसके लिए हमने चिकन के ब्रेस्ट लिये हैं आदा किलो जिनको हमने बारी थोड़ा काट लेना है बहुत मोटे स्लाइसिस नहीं होने चाहिए सबसे पहले हमने चिकन को मैरिनेट करना है चिकन को मैरिनेट करने के लिए हमें इन मसालों की जरूरत है नमक डालेंगे आधा टीस्पून, रेट चिली पाउडर डालेंगे आधा टीस्पून, काली मिर्ज का पाउडर डालेंगे आधा टीस्पून, अजवाइन लेंगे वन फोर्थ टीस्पून या दो तीन चुटकी ले लेंगे, जीरा पाउडर लेंगे आधा टीस्पून, लेम चॉप किया हुआ लेंगे तीन से चार टेबल स्कून सबसे पहले हमें चिकन लेनी है चिकन ब्रेस्ट लेंगे मोटे थे इसलिए हमने थोड़े बारी एक स्लाइसे में काटने हैं दो दो तुकड़े कर लें दर्म्यान में से काट लेंगे सबसे पहले हमें चिकन को मैरिनीट क नमक डालेंगे 1.5 टी स्पून रेड चिरी पाउडर डालेंगे 1.5 टी स्पून ओलिव ओल डालेंगे 1 टेबल स्पून क्रेश्ट गार्लिक डालेंगे 1 टी स्पून काली मिर्ज का पाउडर डालेंगे 1.5 टी स्पून जीरा पाउडर डालेंगे 1.5 टी स्पून अजवाइन डालेंगे 1.4 टी स्पून या 2-3 चुटकी ले ले लेमन जूस लेंगे वन एन हाफ टेबल स्पून या आदा लेमन ले चोड़ ले हरा धनिया हमने लेना है तीन से चार टेबल स्पून बिल्कुल बारीग चॉप करना है धनिये को ये भी डाल देंगे अब हमने सारे मसाले जो हैं ये हाथों से अच्छी तरह से चिकन के उपर मसल देने हैं सारे मसाले हमने चिकन के उपर अच्छी तरह से मसल कर चिकन को हमने दो घंटे तक मैलिनेट करना है फ्रीज में रख देंगे दो घंटे के लिए सारी साइडों पर अची तरह से मसाला लगा देंगे साइडी चिकन पर हमने अची तरह से सारा मसाला मल दिया है अब हमने चिकन को दो खेंटे के लिए फ्रीज में रख देना है मैडिनेट करना है टूर्टिया का हमें एक पैकेट चाहिए जितनी भी जरूरत हो आप इतनी ही गरम कर लें एक हमने प्यास लिया है छोटा जिसको हम अपने शिम्ला मिर्चे ली है रेड ग्रीन और येलो इनको भी हमने जूलियन कट में काट लेना है सावर क्रीम लेंगे जितनी जरूरत हो उतना ही डालिये और सैलड के पत्ते ले ले लेंगे नमक तू टेस्ट काली विर्च का पाउडर तू टेस्ट कुकिंग ओल लेंगे अब हमने एक ग्रिल को करम कर लेना है यह आप ग्रिल पैन में भी बना सकते हैं तवे के ओपर भी बना सकते हैं या आप ओवन में भी बना सकते हैं हलका हलका हमने इसके ओपर कुकिंग ओल लगा लेना है ताकि चिकन जो है यह साथ ना जुड़े चिकन को हमने दो गहंते तक मैरिनेट किया है अक्षी तरह से हमने चिकन को ग्रिल कर लेना है अब हमने चिकन की साइड चेंज कर देनी है साथ ही हमने हलका हलका रोटियों को सेख लेना है अब हमने चिकन को ठंडा करके बिल्कुल बार एक स्लाइसीज हमने चिकन के काट लेने है इस तरह से हमने सारी चिकन के स्लाइसीज काट लेने है तरह से हमने हमाने चिकन के साइड ही है बहुत जूसी और मज़ेदार चिकन का फ्लेवर है हारी चिकन के हमने फ्लाइसिस बारिक बारिक पाथ लेने हैं अरशी आपक Лवियू हमारा गरम हो चुका है तो हमने थोड़ा तेज रखना है मीडियों और हाई के दरमیयान एक से नड Надо 21 पृहले में हमने कुंकिंग आर गया है इसके अंदर अंदर प्यास शिम्ला मिर्चे दाल दीया है आपे मों ठीजाने एंपने कमें साथ को दाम करोबिए थे मदा किसेले हाज होग दाले हाज़ा नवका नवक दाल देंगे ताली मिर्च डाल देंगे जिकनी भी आप लाइक करें ताली मिर्च का पाउडर हलका हलका उपर डाल देंगे अब हमने सब्जियों को हलका सा नरम कर लेना है तेज आग पर अब हमने टोटोडिया ले लेनी है रोटियों को हमने हलका हलका सेक लिया है दोनों साइडों से गरम करना है अब हमने इसके अदर चिकन और सब्जियों जो हैं डाल देनी है घर मर्दी है जतनी पी आप डालना चाहें छटा सा हमने सेलड के पते भी डाल देने हैं अगर चुस्तप करें तो सेलड के पते भी डाल सकते हैं इसके अंदर हमने सावर क्रीम डाल देना है थोड़ी बजाल को है। कि यो जो लुट कर 뚜ा थोपी हाथ सास करते हैं। प्रिव तर शांति करते हैं थोस् Guad Vraga H से रुट क्याता हम देनी है कि अग नुट हाथ पसंद करते हैं तो हाथ सास करते हैं acaba is coming खे को हाथ सांटिय मिर्चें सावर कीक ट ले दिम लेजा फिर हमने रोटियों को इस तरह से लपेट देना है, लपेटकर हमने इसी कागस में इसदर से बंद कर देना है, नीचे को फोल्ड कर देंगे इस तरह से, सारे चिकन पहीते जो हैं हमने इसी तरह से रेड़ी कर लेने हैं, अगर आपकी कोई फर्माईश है तो आप मेरे फेस्बुक पर मैसिज करें या इस वीडियो पर कॉमिक्स करें मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें अगर आपको ये रेस्पी पसंद आए तो थम्स आप दें थेंक यू, अलाहाफिज थेंक ल currencies से इसाइब कि झापकर देंगे अimana handled दो थम्सामों MBA कि बन्स आपक बेहा थे दोछ सिर्मार्माईब करें कि ल स्वी आपकैब करें थ Savior